उत्तबिदेश की जनपज बदाईउं अंतरगत कल्सपा उसावा दातागर्ज निवासी निर्मला देवी पत्नी चंदरपाल ने अपनी छोटी भेहन साबित्री के मुरादबाद में डबल फाटा किस्धित मकान को अवेद कबजे से मुक्त कराय जाने की मांग को लेकर एसेस्पी मुरादबाद को प्रातना पत्र पेश किया है निर्मला देवी बुद्बार को अपने परिजोनों के साथ एसेस्पी मुरादबाद कारयाले पहुंची जहां उनके द्वारा एसेस्पी कारयाले में प्रातना पत्र पेश किया गया जिसमें कहा गया कि उनकी छोटी भी नहीं है आरोपे की जब वे अपने बेटे आकाश के साथ उक्तब मकान में पहुची तो उनके पडोसी मोनूप, पाल, पुत्र हुकम सिंग, सुनील, पुत्र सीताराम, मदूबन, पुत्र रामकुमार, गिरी, विनोध गिरी, पुत्र धरमवीर ने गंदी-गंदी गालिय और जान से मानने की धंके दी, कहा कि यहां तुमारा कुछ नहीं है, हम इस मकान की जगा मंदिर बनाएं के, इसकी शिकायत कड़कर ठाना पुलिस को दे दी गई है, प्रातना पत्र में कहा गया है कि लोग मकान पर कबज़ा करना चाहते हैं, इनकी नियत अच्छी नहीं है, एसेसपी से इंसाफ की गुहाल लगाई है, एसेसपी को प्रातना पत्र देने के बाद, पत्रकारों से बात करते हुए निर्मला देवी ने अपनी पीड़ा यू व्यक्त की है, मैं हिया च्छी तारी को आई, उनमें हमा कर दिया, किसने? महलोवालों ने, बज्य कह रहा है कि इसमेलिक रखेंगे, कुझा मंदर बनाएंगे, हमने कि यह मंदर कैसे बन लेंदेंगे, बताओ मेरा मेरी भेहन का मकान है, तुमें कैसे मैं मंदर बन लेंगे, बसियत मेरे न मेरे पुल देट तो टेम लेते रहे कि आ रहे हैं, बोलो, अगर उन लोग नो कोई कावज नहीं दिखाया नहीं कोई आया आज कौन सा दिखारे से मिलना है जो आज क्या चाहते हैं हम तो अपने मकान लेना चाहते हैं कि यह का